दिल्ली सरकार बिजली और पानी के मुद्दे पर ही दिल्ली में सत्ता पर काबिज हुई थी और उसी पर आज भी दिल्ली सरकार लगातार काम कर रही है। दिल्ली के रोहिणी में टाटा पावर द्वारा एक बैटरी बैंक लगाया गया है, जिससे आसपास के कई किलोमीटर तक के इलाके में बिजली की समस्या का पूरी तरीके से निवारण किया जा सकेगा। करीब 10 मेगावाट का यह इलेक्ट्रिसिटी बैटरी बैंक रोहिणी सेक्टर 24 में लगाया गया है, जिसमें दिल्ली सरकार के ऊर्जा मंत्री सत्येंद्र जैन बैटरी पावर बैंक का निरीक्षण करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने बताया कि ये पावर बैंक प्लांट हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि साउथ एशिया का भी सबसे बड़ा बैटरी पावर बैंक प्लांट है, जिसकी लागत 55 करोड़ रुपए है। उन्होंने कहा कि एक महीने की अवधि में इसकी लागत को आधा करने का प्रयास किया जा रहा है। ये प्लांट रोहिणी क्षेत्रवासियों की सुविधा के लिए लगाया गया है ताकि बिजली न आने व बिजली बाधित होने पर इस बैटरी पावर बैंक सिस्टम से लोगों तक बिजली की कमी को पूरा किया जा सके और लोगों को बिजली की कमी भी महसूस न हो। इस प्लांट में बैटरी पावर बैंक की बिजली सप्लाई एक क्षेत्र में करीबन एक घंटे की अवधि का समय बताया गया है। वहीं दिल्ली में इससे पहले भी रानीबाग क्षेत्र में इस तरह का बैटरी पावर बैंक लगाया जा चुका है और आगे भी अगर ये प्लांट कामयाब होता है तो इस तरह के प्लांट दिल्ली में और जगह भी लगाए जाएंगे।
आज दिल्ली के अंदर 10 मेगावाट बैटरी बैंक का इनॉग्रेशन किया गया है। ये टाटा पावर ने लगाया है। ये हिंदुस्तान में ही नहीं, पूरे साउथ एशिया में सबसे बड़ा पावर बैंक है। 10 मेगावाट का पावर बैंक है। इसका फ़ायदा क्या होता है कि जब बिजली बहुत पीक डिमांड पे होती है तो उस टाइम पर यहाँ से बैटरी को डिस्चार्ज करके उस बिजली को दिया जाता है, बाद में इसको चार्ज कर लिया जाता है। ये स्टेबलाइज, पूरे ग्रिड को स्टेबलाइज करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक्सपेरिमेंट किया गया इतने बड़े स्केल के ऊपर। अभी मेरी इन लोगों से बात हुई है, 10 मेगावाट का लगभग 55 करोड़ रुपए इसकी कॉस्ट आई है। इसको ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जाएगा, ज़्यादा अच्छा बनाया जाएगा। मैंने इनको चैलेंज दिया है कि किस तरह से इसकी कॉस्ट को आधा किया जाए। तो एक महीने के बाद दोबारा डिस्कस करेंगे। कोशिश ये है कि दिल्ली के अंदर अगर हम 500-600 मेगावाट कर लें तो दिल्ली का पूरा सिस्टम स्टेबलाइज हो सकता है। जी, पूरी दिल्ली के अंदर इसको रिपीट किया जाएगा।
हालांकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि ऊर्जा के क्षेत्र में सरकार और टाटा पावर की ये बेहद ही सराहनीय पहल है। लिहाजा देखने वाली बात ये होगी कि ये बैटरी पावर बैंक प्लांट कितना कारगर साबित होता है और दिल्ली की जनता को दिल्ली की सरकार बिजली की समस्या से किस हद तक निजात दिला पाती है। दिल्ली से अपने सहयोगी अनुज झा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HamWATAN TV.